क्या ग्लो आया है भाई, ये ग्लो देख के आपको ये रेमेडी करने का बहुत ज्यादा दिल कर रहा होगा। I am sure आपको बहुत ज्यादा दिल करेगा इस रेमेडी को करने का, क्योंकि आपके चेहरे के ऊपर हजारों रुपए वाला जो ग्लो आता है वो देने वाला है। करके देख लो आज। चेहरे के ऊपर बुढ़ापा बहुत ज्यादा अगर दिखाई दे रहा है, डार्क स्पॉट्स, पैचेस बहुत ज्यादा दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो एज की वजह से हो, चाहे कोई मेडिकली कंडीशन की वजह से हो, या फिर आपने कुछ ऐसी चीज लगा ली है जो आपकी स्किन को बहुत ज्यादा एजिड दिखाई दे रही है, या स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा सन टैन दिखाई दे रहा है, अनइवन स्किन टोन दिखाई दे रहा है, उम्र से ज्यादा अगर आपकी स्किन दिखाई दे रही है, स्किन के ऊपर बिल्कुल भी हाइड्रेशन नहीं है, तो आज की ये मैजिकल रेमेडी आपने जरूर से जरूर एक बार ट्राई करनी है। अब आप लोग बोलेंगे दी आप तो ये रेमेडी बना के भी ले आए, हमें कैसे पता चलेगा? तो वेल, मैंने इसका शूट किया है और अब मैं इसको लगाने वाली हूँ। देख सकते हैं मेरा स्किन कितना ज्यादा हाइड्रेटेड दिखाई दे रहा है, कितना ज्यादा प्लम्पी दिखाई दे रहा है। भैया मैं तो फैन हो गई इस रेमेडी के। मतलब इसको करने के बाद में मुझे वाकई में लग रहा है कि अगर आपकी एज 40 प्लस भी हो गई है, लेकिन अगर आप अपनी स्किन को बहुत ज्यादा ग्लो देना चाहते हैं, स्किन के ऊपर उम्र का कोई इफेक्ट नहीं चाहते हैं, तो ये रेमेडी एक बार ट्राई जरूर करना। कैसे करनी है चलिए मैं लेके चलती हूँ आपको अपनी किचन में, और वहां पर मैं इसको तैयार कर रही हूँ रेमेडी को। तो जैसा जैसा मैं बता रही हूँ वैसा वैसा कर लीजिएगा, तरीके से बता रही हूँ, बनाना और लगाना उसी तरीके से कर लेंगे तो रेमेडी का रिजल्ट भी आपको सेम मेरे वाला मिलने वाला है जो आपको मेरी स्किन पे दिखाई दे रहा होगा। मेरी स्किन देख के कोई बता सकता है कि मैंने कोई मेकअप किया है या क्या किया है? भैया कुछ नहीं है, ये देख लो, मैं आपके सामने अपने फेस के ऊपर हाथ लगा रही हूँ, कोई मेकअप नहीं है, कोई ग्लिटर नहीं है, और स्किन कैसे लाइटें मार रही है। क्या करना है, चलिए चलते हैं और बना लेते हैं हमारी आज की इस रेमेडी को।
हमारे किचन में बहुत सारा खजाना है, उसमें एक खजाना जो सबसे ज़्यादा एजिंग के ऊपर काम करता है वो है फ्लेक्सीड, यानी कि अलसी के बीज। जी हाँ, इसको हम लोग खाने में भी यूज़ में लाते हैं। इसमें लॉट्स ऑफ फाइबर मिलता है। फ्लेक्सीड आपके दाग धब्बों को रिड्यूस भी करता है और उम्र के ऊपर भी काम करता है। इसके साथ में जो दूसरी चीज़ हम डालेंगे वो भी पावरफुल इंग्रेडिएंट है, जो है मेथी दाना यानी कि फेनोग्रिक सीड्स। दोनों को आपने एक एक चम्मच ले लेना है। ये आपकी स्किन की पिगमेंट के ऊपर भी बहुत अच्छे से काम करती है। तो एक कटोरी में मैं इन दोनों को पहले निकाल लेती हूँ। ये दोनों चीज़ें हमारे घर में हमेशा से अवेलेबल रही हैं। ये आपकी स्किन के पोर्स को डीप क्लीन करके आपकी उम्र के ऊपर काम करती हैं। अब हमने इसका एक पाउडर फॉर्म में बना के रख लेना है। वेल, मैं आपको बोलूं तो अगर आप ये पाउडर बना के रख लें तो आप अपनी जितनी भी रेमेडीज यूज़ करते हैं उसमें एक चम्मच ये भी यूज़ कर लिया करिए। अगर आप 40 प्लस हैं तो आपके लिए एक बहुत ही कोलाजन वाला काम करेगा आपकी स्किन के ऊपर। स्किन को टाइट और फर्म भी करेगा और साथ ही साथ आपकी स्किन को यंग लुक देने में भी बहुत हेल्प करता है। तो एक बार की रेमेडी के लिए एक चम्मच हमने ले लिया है हमारा आज का मैजिकल पाउडर। ये पाउडर प्लीज़ आप बना के स्टोर करके रखना फ्रिज में। अब हम इसमें डालेंगे दूसरी पावरफुल इंग्रेडिएंट जो हमारे स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करती है, वो है कस्तूरी हल्दी यानी कि वाइल्ड टर्मरिक। इसका भी हमने चुटकी भर ही लेना है। एक बार की रेमेडी बना रही हूँ मैं, इसको ज़्यादा दिन के लिए नहीं स्टोर कर रही हूँ।
ठीक है, इसके बाद में हम इसमें डालेंगे कोई भी एक सोर्स विटामिन ई ऑयल का। मेरे पास क्योंकि ऑलिव ऑयल ख़त्म होने वाला था, सोचा इसकी कुछ बूंदे रखी हैं, इनको यूज़ कर लिया जाए। अगर आपके पास में विटामिन ई कैप्सूल है आप वो यूज़ कर सकते हैं। नारियल का तेल है आप वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। आप एक्स्ट्रा वर्जिन वाला नारियल तेल वो भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। आप बादाम का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है जी, तो 4 से 5 बूंदे हम इसके तेल की यूज़ करेंगे और इसके साथ में अब हम इसमें मिलाएंगे आधा चम्मच के आसपास हनी। हनी यानी कि मधु यानी कि शहद, ये आपकी स्किन के ऊपर एक प्रोटेक्शन की लेयर लगा देता है। अब इसके साथ मैं मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ, जो कि मैंने आपके साथ में अक्सर शूट किया है, जो आपकी स्किन को पॉलिश करता है। आप लिटरली अपनी स्किन के ऊपर पॉलिशिंग वाला रिजल्ट देखेंगे, स्किन इतनी ज़्यादा ग्लो, इतनी ज़्यादा हाइड्रेटेड और चेहरा तो ऐसे चमकेगा, चेहरे के ऊपर ऐसा लगेगा एकदम मक्खन मलाई के जैसे आपकी स्किन हो जाएगी। वो क्या है? वो है जी खांड। मैंने बहुत बार आपको बोला है प्लीज़ आप खांड लेके रखो, रेमेडीज़ में यूज़ करो। अब मैं इसको बना रही हूँ दही के साथ में। मैंने ये खट्टा वाला एकदम दही लिया है, 4 से 5 दिन पुराना दही है ये, जिसको मैंने अपने लिए रख लिया है। खाने में यूज़ नहीं ला रही हूँ, लेकिन मैं अपनी स्किन के ऊपर इसको लगा रही हूँ, क्योंकि खट्टा दही हमारे स्किन के ऊपर बहुत अच्छे से काम करता है। लैक्टिक एसिड इसमें भरपूर मात्रा में एक्टिव हो जाता है जब ये खट्टा हो जाता है। ये आपके कलर को फेयर करता है, डार्क स्पॉट पैचेस को हटाता है और दही आपकी स्किन को मॉइस्चराइज और मुलायम रखने में भी बहुत हेल्प करता है। तो ये सारे के सारे चीज़ें हमने इसमें मिक्स कर लेनी है इस तरीके से।
देखा आपने कितना सिंपल है इस रेमेडी को बनाना और कोई भी चीज आपने मार्केट से नहीं खरीदनी है। सारी की सारी चीजें ऐसी हैं जो आपके घर पर सालों से, सदियों से हम लोग यूज करते आए हैं, खाते पीते आए हैं। बस उसी को जब हम अपनी स्किन के ऊपर लगा रहे हैं तो उसका रिजल्ट हमें बढ़ चढ़ के मिल रहा है। मार्केट के प्रोडक्ट में आपको बहुत ज्यादा प्रिजर्वेटिव मिल जाते हैं जो आपकी स्किन को बैलेंस करते हैं घर की होम रेमेडीज के साथ में। ठीक है जी, तो कैसे हमने इस रेमेडी को बनाया ये आपने देख लिया, अब कैसे लगाना है ये देख लेते हैं। सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, हमने अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। जैसे तो चेहरे के ऊपर जो ये हमारे पोर्स होते हैं, छोटे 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 से आपको दाने दिखाई देते होंगे, इसके अंदर बहुत सारी डेपोजिशन इकट्ठी हो जाती है जो अगर आपकी स्किन के ऊपर रह जाती है रेमेडी लगाने के पहले ही, तो आपकी रेमेडी को वो असर नहीं करने देती है। तो हम क्या करेंगे, अच्छे से अपनी स्किन को क्लीन करेंगे और उसके बाद में हमने हमारे इस पैक को लगाना शुरू करना है। अच्छे से लगाएंगे, थोड़ा ऊपर की डायरेक्शन की तरफ करके लगाइएगा, गर्दन पे भी अच्छे से लगा लीजिए। और उसके बाद में आपने इसको 2 कोट में लगाना है, क्योंकि मैंने थोड़ा सा पतला बनाया है, लिक्विड ही बनाया है, इसको आपने 2 कोट में लगाना है। अगर आप चाहें तो इसको लगाने के बिटवीन आप थोड़ा सा गैप ले सकते हैं, यानी कि 10 मिनट का गैप ले लीजिएगा, हल्का सा पहले वाले कोट को सेटल डाउन होने दीजिएगा, उसके बाद में सेकंड कोट लगाइएगा, नहीं तो फैन के नीचे बैठ जाना, वो बहुत जल्दी सेट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में सेकंड कोट लगाएंगे और अब आपने कोई काम नहीं करना है।
आप चाहें तो बुक रीड कर लीजिए, आप चाहें तो टीवी देख लीजिए, अपना पसंदीदा कोई प्रोग्राम देख लीजिए। किचन में काम नहीं करना है, कोई भी घर का जो काम वाम होता है वो आपने नहीं करना है, हाउस चोर जिसको बोलते हैं, क्योंकि उससे पसीना आएगा और पसीने से सारा का सारा जितना भी आपने बैटर अपने चेहरे पर लगाया ये सारा का सारा निकल जाएगा, तो फिर फायदा कुछ नहीं होना है। तो हम क्या करेंगे, हम रिलैक्स करेंगे, अच्छे से रिलैक्स करेंगे, लेट जाएंगे, सो जाएंगे। आप चाहो तो एक पावर नैप भी ले सकते हो, इसको दोपहर में आप कर सकते हो, रात को सोने से पहले आप कर सकते हो, बेस्ट रिजल्ट देने वाली है। और जब आपको लगे कि 15 से 20 मिनट हो गए हैं, अच्छे से आपकी स्किन के ऊपर सेट हो गया, एकदम टाइट हो गया आपकी स्किन के ऊपर, उसके बाद में आपने इसको वॉश करना है। वॉश करने के बाद में चेहरे के ऊपर जो ग्लो आएगा वो आपको भर भर के हजारों रुपए जो आप खर्च करके आते हो पार्लर का, उसका भी ग्लो नहीं देता होगा जितना ज्यादा आपको इस रेमेडी का आएगा। फेस वॉश नहीं करना है, मतलब कि फेस का जो फेस वॉश होता है जो हम यूज करते हैं, साबुन लगाते हैं फेस के ऊपर, वो हमने यूज नहीं करना है इसके बाद में, ठीक है। कम से कम 2 से 3 घंटे तक आपने अपने चेहरे के ऊपर भी कुछ नहीं लगाना।
और आप देखेंगे।
जो ग्लो आपको स्किन के ऊपर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में दिखेगा वो रिजल्ट आप उसको करने के बाद आपको पता चलेगा। मैं उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ, आप मेरी मत सुनिए, आप मेरी मत सुनिए कि मेरे चेहरे के ऊपर इस रेमेडी ने क्या रिजल्ट दिखाया, आप अपने से करिए, आपको खुद से पता चलेगा कि इस रेमेडी का कितना बढ़िया रिजल्ट आया। भाई मेरे ऊपर तो मेरी रेमेडीज ने आ, मुझे लगता है लाखों रुपए वाला जो रिजल्ट होता है ना skin care का, वो मुझे दे देती है मेरी रेमेडीज, क्योंकि मैं रेगुलर तौर पे करती हूँ। मैंने आप लोगों से भी बहुत बार बोला है रेगुलर अपनी रेमेडीज करो, बहुत बढ़ बढ़ के रिजल्ट मिलते हैं इन रेमेडीज के, लेकिन आपको थोड़ा सा रेगुलर होके करना होगा। जैसे हम पूजा करते हैं, जैसे हम खाना खाते हैं, घर के काम करते हैं, ऐसे ही हमारी skin care भी है जिसको कि हमें रेगुलर तौर पे करना है बेस्ट रिजल्ट के लिए। होप करूंगी आपको ये छोटी सी रेमेडी बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। शेयर जरूर करेगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में। मैं बस इतना कहना चाहती हूँ क्योंकि मेरे पास मेरी लाइफ में बहुत सारे कमेंट आते हैं कि दी हम लोग महंगे महंगे प्रोडक्ट नहीं खरीद सकते हैं, प्लीज आप हमारे साथ ऐसी चीजें हमेशा शेयर करते रहिए। हमने बहुत लोगों को ऐसी चीजें शेयर करके दी है जिनको इनकी नीड थी। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों के साथ जब मैं बात करती हूँ, मैं वीडियो में बात करती हूँ, तो मेरा ये काम है आप लोगों को ये बताना कि ये बहुत ही इकोनॉमिकल चीजें हैं जो बहुत सस्ते में आप अपने घर को, घर के बन, घर पे बना सकते हैं और बहुत ही कम बजट के साथ में। तो क्यों ना इनको शेयर किया जाए, क्योंकि आपका एक शेयर बहुत सारे लोगों की पॉकेट के ऊपर भारी पड़ने वाले प्रोडक्ट या पार्लर जाना अफोर्ड जो नहीं कर पाते हैं उनको बहुत ज्यादा हेल्प हो जाएगी। ठीक है जी, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। सेहत बहुत ज्यादा जरूरी है, जिम रेगुलर जाइए। सेहत बहुत ज्यादा जरूरी है, वॉक जरूर कीजिए, योगा जरूर करिए। और आज क्योंकि योगा दिवस है तो आपको आज योगा दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। उससे भी मेरी स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा ग्लो आता है, स्किन के ऊपर हमें ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज्यादा फास्ट रहता है। तो क्या करेंगे योगा दिवस पर, योगा तो एटलीस्ट करेंगे लेकिन रेगुलर तौर पे भी करेंगे। ठीक है जी, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care, see you.